उपराजय पाल, आदनिय अनिल बैजल जी, मेरे साथी और भारत सरकार के गुरूराजय वंत्री स्रीमान किसं लिट्डी जी, भारत सरकार के गुरू सचीव स्रीमान भनला जी, मुख्यस्चीव दिली सरकार स्री विजय जी, जिनके प्रयास से और इनिसिटिव के कारण आजे नए भवन की कल्गना साकार हुई है, ऐसे दिली के पुलिस आयुद, स्री अमुले पतनायग जी, स्री राजेश मलिक जी, यहां पर आये हुए दिली पुलिस कमिशनर को अपने अपने समय में गती दिने वाले, आगे बढाने वाले, सभी दिली के पुर्वा पुलिस कमिशनर, यहां उपस्तित सभी सांसर, जन्रति निदी और दिली पुलिस के उपस्तित सभी करमचारी, अधिकारी, भाहियों, बैनों और मिल्या के मिट्र। सबसे पहले तो मैं आग दिली पुलिस की कमिशनर से लेक्टेर, नीचे तक की पूरी डिम को रदय से बढ़ाई देना चाहता हूँ, कि 70 साल के बाद अपने खुच के घर में वो पहुंचे, बहुत देर हो गई, मगर अच्छा ही हो गया, अपना मुख्यालय मिला है, और मेरे लिए भी सवभागय का विशय है, कि जिस दिली पुलिस का इतियास बड़ा समरूद है, बलिदानों से भी समरूद है, कर्दुत्वों से भी समरूद है, और सुरक्षा के क्षेत्र में भी सम्रूत है देश भड़ की पुलिस में पुलिस बलो में दिल्ली पुलिस को एक अलग दुरूश्टी से देखा जाता है उसके मुख्याले का उठाटन आज मेरे हाथों से हो रहा है ये मेरे लिए भी सौभाग्य करें और उठाटन ऐसे दीन पर हो रहा है जिस दिन को हम सब देश में एक्टा दिवत के रूप से मनाते हैं देश के प्रजम गुरूमंत्री और लोग पुरूश्ट सरदार पटेल की आज जन्म जहनती और सरदार साब की जन्म जहनती से और कौन सा दिल उप्यूख्ट हो सकता है किसी भी पूलिस मुख्यालाई के उठाटन के लिए तो इसलिए मैं आज दिल्ली पूलिस कमीशनर को इसलिए भी बदाई देना चाहता हूँ कि इन्होंने बड़े अच्छे लिंगा जयन किया है